Hello Friends, आज हम Bad Guy ये 2001 की Korean movie एक्स्प्रेंग करने वाल है इस movie में गैंग्स्टर एक लटकी को देखता है पर इन दोनों में लड़ाई हो जाती है इसके बाद गैंग्स्टर इसे हमेशा के लिए फसा लेता है ये एक अजीवी तरह की love story है तो चलिए इसे explain करना start करते है movie start होती है और हमें हमारा main character हान रस्टे से जाता हुआ दिखता है वो city में आता है जरा hangout करता है हान गैंग्स्टर है और ये prostitution की ए ग्रिंग चलाता है हान जब रस्टे से जा रहा होता है तो उसे सुन दिखती है सुन हमारी और एक main character है सुन को देखती है वो उससे बहुत ही attracted हो जाता है सुन बेंचप बेटी हुए होती है तो उसके पास जाकर बेट जाता है सुन का boyfriend पास minute में वहाँ आने वाला होता है हान इसको ही घूर रहा होता है तो सुन ज़रा डर जाती है थोड़ी देर में सुन का boyfriend आता है ये वहाँ से जा रहे होती है पर हान उटता है उसके पास जाता है और उसे जबरदस्तिक हीस करता है अब सुन तमाचा खड़ा कर देती है उसका boyfriend भी उसे sorry केने के लिए कहता है हान कुछ भी बोल नहीं रहा होता और सिर्फ देख रहा होता है यहाँ कुछ पुलिस आते है और इसे apologize करने के लिए कहते है हान अभी भी सुन नहीं रहा होता तो पुलिस और हान इन दोर में fight हो जाती है हान अपने घर पर आता है वहाँ उसके दो friends हमें दिखाई देते हैं इसे बहुती गुसा आया होता है तो खिड़की वो तोड़ देता है नेक्स दिन जहाँ पर उसे सुन मिले थी उसे जगा पर जाकर बेढ़ जाता है उसे सुन फिर से दिखती है तो उसका पीच्छा करने लग जाता है उसका क्या रूटिन है यह जान लेता है सुन जब लाबररी में होती है तब हान अपने फ्रेंड के साथ वहाता है हान का फ्रेंड एक वालेट लेता है और सुन के पास जाकर रख देता है ये वालेट रख कर वहाँ से चला जाता है और सुन थोड़ी देर बाद इसे देखती है इसे ज़रा लालच आ जाता है और यह wallet उठा लेती है बात्रोम में जाती है और सब पैसे count करने लग जाती है इसके बाद एक आदमी इस wallet को ढूनता है और यह सुन को spot कर लेता है सुन की पीछे-पीछे भागने लग जाता है सुन भी बहुत दूर तक भागती है पर एक जगा वो रुख जाती है अब यह आदमी wallet चेक करता है कहता है तो यहाँ तो बहुत सारे पैसे थे इसमें एक चेक भी था जो 10,000 डॉलर्स का था अब मेरे सारे पैसे कोन देगा वो सुन को धमकाने लग जाता है सुन को कहता है कि अब तुम क्या करोगी सुन भागने की कोशिश करती है पर वो कही भी जा नहीं सकती यह आदमी कहता है कि तुम कुछ भी करो कहां से भी पैसे लाओ या तुमें लेना पड़े तो लोन ले सकती हो सुन कहती है कि मुझे कोन लोन देगा ये आदमी कहता है कि मैं कुछ लोग को जानता हूँ जो तुमें लोन दे सकते हैं ये आदमी फिर गैंग के पास उसे लेकर आता है यहाँ पर एक contract रों sign करती है जिसमें लिखा होता है कि अगर वो पैसे पेह नहीं कर पाए तो उसकी body पर पूरा गैंग का हक होगा यह जो सब ब्लैंड था, यह हान गई था, यह आदमी भी हान नहीं ब्लैंड किया था अब सुन बड़े ट्रबल में फस जाती है, हान उसका यह जो बिजनेस है, यह रस्ते पर चलाता है यहाँ पर जब पुलिस आता है तो उसका फ्रेंड मियोंग आगे जाता है और पुलिस को रिश्वत वेगरा देख कर आता है अब नेकसिन में हम देखते हैं कि सुन गैंग के आदमी के पास है सुन पैसे नहीं दे पा रहे तो अब यह पूछता है कि तुम आप ग्या करो की यहाँ से भागने के कोशिश करती है पर यह उससे पकड़ लेता है यह उससे जबरदस्ती इंटिमेट होने के कोशिश करता है पर यहाँ हान के फ्रेंड सा जाते हैं यह उससे बहुत मारते हैं इसके बाद हान के फ्रेंड सुन को उनकी एरिया में लेकर आते हैं यहाँ पर इस बिजनेस की जो मैन होती है इसे उससे सोब देते हैं ये leader सुन से उसका नाम बोश्टी है पर सुन अपना नाम बता ने रहे हुती है तो उसे बहुत मारती है इसके बाद सुन सब कुछ बात करने लग जाती है इसके बाद सुन के लिए हो shopping करते है और उसे भी shop में display के लिए रख देते है रस्ते से एक आदमी जाता है और सुन को choose दूश करता है, यह दोनों फिर room में आ जाते है, सून अ करना नहीं चाहती तो स्ट्रगल करने लग जाती है जिस room में होते है、 इस room में एक बढ़ा सा๊ मेरर होता है,' मेरर के दूसरे साईड में हान सब कुछ देख रहा होता है रूम के अंदर के लोगों को हान वहाँ है ये पता नहीं चलता ये आदमी सुन को जबरदस्ति कर रहा है तो हान अपने फ्रेंड को बेचता है ये आदमी मान नहीं रहोता तो हान का फ्रेंड उसे बहुत मारता है और वहाँ से निकाल देता है अब सुन की बॉइफरेंट के साथ इंटिमेट होना है अब ये आरेंज गरवाया जाता है उसका बॉइफरेंट एक गाड़ी में उसके साथ होता है ये पूछता है कि आचानक तुमने मुझे क्यों बुलाया है सुन इसे हग करती है पर ये सब हान भी देख रहा होता है हान को जेलस मेंसुज होता है तो सुन के बॉइफरेंट के पास जाता है और उसे बहुत मारता है अब भी सुन हान को देख नहीं पाई है नेक्स दिन हान सुन के पास जाता है सुन को ड्राइंग करना अच्छा लगता है तो उसे एक ड्राइंग बुक को देखकर आता है हान अपने फ्रेंड्स के साथ बेठा हुआ होता है इसमें से एक फ्रेंड का नाम होता है मियूं मियों कहता है कि बहुत ही beautiful है वो हमेशा से college girl को date करना चाता था सुन उसे बहुत ही पसन है यह वो हान को कहता है सुन अपने room में अकेली होती है और drawing देख रही होती है हान मी mirror के पीछे से उसे observe करता रहता है हम फिर दिखता है कि सुन के पास हां का friend मियोंग आ जाता है मियोंग अब सुन के साथ intimate हो जाता है और कहता है कि मैं बहुत ही sorry हूँ मुझे लगता है कि मैं ही तुमारे इस situation के लिए responsible हूँ जो भी सब हुआ था यानि कि हान ने सुन को फसाया था ये सब कोच वो सुन को बता देता है अब सुन बहुत ही जिर जाती है और हन के पास आती है इसे बहुत मारती है और वहाँ से चली जाती है हान अपने friend पर बहुत ही जिर जाता है और एक बड़ी से बैट लेता है उसे मारने कोशिश करता है पर मारता नहीं मियोंग अमने फ्रेंट से कहता है कि मैं उसे लाइक करता हूँ इसलिए मैने उसे सब कुछ बता दिया अब सुन बहुत ही दुखी हो जाती है वो बहुत रोती है उसकी बॉस जब उसके बास जाती है तो सुन कहती है कि इस जगाँ पर मैं क्यों हूँ तुम मेरे साथ ये सब क्यों कर रही हो ये बॉस फिर जेट जाती है और उसकी बॉड़ी उसे दिखाती है बॉस के बॉड़ी पर भी बहुत सारे स्कार्स है सुन की तरह ही इसने रेजिस्ट किया था इसी वज़े से उसे बहुत मारा गया था सुन अब बहुत दारूपी थी है और सो जाती है रात में हान उसके पास आकर बैट जाता है सुन थोड़ी सी उठती है और हान पर ही उल्टी करते थी है इसे बाद हान दुसरी औरत के साथ इंटिमेंट होने की कोशिश करता है पर उसे गलत लगता है और वहाँ से हो चला जाता है निज दिन सुन जब रेडी होती है तो उसे बहुत ही डिप्रेस्ट मैसूस होता है इस शीशी की तरफ देखने लग जाती है हान भी उसे ही देख रहा होता है हान उसे समझने की कोशिश करता है हान को उसके लिए काम करने वाली एक लड़की बुला थी है और कहती है कि यहाँ कुछ न कुछ तो गड़ बड़े उसे लग रहा होता है कि उसे कोई देख रहा है इस लड़की की रूम में हो जाता है और सब को चेक करता है तो उसे वहाँ एक कैमेरा मिलता है ये camera हैन की ही दूसरे friend यून ने लगाय होता है इन सब लड़कियों के जो बहुत है ये यून को बहुत मारती है यून जब वहां से चला जाता है तो मियूंग हां को समझाता है वो कहता है कि इसके father को cancer है इनकी इलाज के लिए बहुत सारे बैसे लगने वाले थे इसी वज़े से इसने किया होगा हान भी यून के पास जाता है और उसे माफ कर देता है यून अब नहीं-नहीं यहाँ आई है तो सब customer यून के पास जाते है दूसरी लड़किया जो यहाँ काम करती है इससे जगडा करती है इसे slap भी हो कर देती है म्यूंग अब अपने friend's से बात कर रहा ता है वो कहता है कि क्या मुझे हान को जाकर बता देना चाहिए कि मैं यून से बहुत प्यार करता हूँ म्यून हान के पास जाकर कहे भी देता है वो कहता है कि सब कुछ सही रहा तो मैं उसे शादी भी करने वाल हो तुम्हें उसके साथ जो भी किया इसके लिए मैं तुम्हें माफ कर दूँगा म्यून अब सुन के पास जाता है और अपनी सब फिलिंग्स उसे बता देता है सुन इस वर बिलिव नहीं करती सुन फिर कहती है कि अगर सच्चूस में तुम उससे प्यार करती हो मुझे यहां से बाहर निकलने में मदद करो म्यून फिर सुन को बाहर निकलने में हेल्प करता है और सुन वहां से चली जाती है सुन अपने घर के पास ही होती है तभी हान उसे फिर से उठा लेता है म्यून को जब पता चलता है कि हान सुन को लेने के लिए गया है तो वो कहता है कि यह भी सही ही होगा मैं उसे बहुत ही मिस कर रहा हूँ हान सुन को बीच पर लेकर आता है बीच पर हम देखते है कि रेट ट्रेस में एक लड़की है यह लड़की समुंदर में जा रही है और हान इसे ही देख रहाता है जिस स्पॉट पर वो बेठे हुए होते है तो फाड़ी होई फोटोग्राप सुन को वहां मिलती है यह उठा लेती है और रक लेती है सुन हान को कहती है कि प्लीज मैं जाने दो पर हान उसे फिर से वापस लेकर आता है इस राद हान सुन के पास आता है यहां आकर वो रुने लग जाता है रो रो कर ही सो जाता है हान के गैंग का जो औरिजिनल बॉस था यह जेल में गया था और वो छूट कर वापस आ चुका है यह जब एरिया में आता है तो सुन के पास जाना चाता है हान को हैसा ही नहीं लगता तो अपने फ्रेंड को भेश कर अपने बॉस को भार निकाल देता है बॉस का एक राइड हैंड आदमी होता है जो हान को बहुत इंजूर कर देता है इसके बाद वो और हान इन दोनों में 1-2-1 फाइट होती है इस फाइड में हाने पेपर को ही चाकू की तरह शेप देता है और इस आदमी को मार डलता है अब बॉस कहते हैं कि तुम थोड़ी भी नहीं बदले हो उसे जॉब देकर वहाँ से चला जाता है बॉस ने प्रिटेंड तो किया है कि हान को उसने माफ कर दिया है पर एक्चुल में उसने उसे माफ नहीं किया होता एक आदमी को भेजता है जो एक बहुत बड़ा शीशा लेकर जा रहा होता है हान के बास जाकर उसके पेट में ही ये डाल देता है हान बहुत ही इंजोर्ड होता है पर उसे प्रॉपर मेडिकल अटेंशन मिल जाता है अब नेकसिन में हम देखते है कि यून और मियूं ये दोनों फ्रेंड हैंग आउट कर रहे होते है वह आपर पुलिस हपता लेने के लिए आता है यून हर एक पुलिस को हेट करता है ये पुरी हेट पुलिस को पता चलती है ये पुलिस कहता है कि ऐसे मुझे क्यों देख रहे हो मियून पुलिस को रोकता है और कहता है कि उसकी आखे ही वैसी है तुम इसे इग्नोर कर दो यून पुलिस पर बहुत ही चिड़ गया आता है तो रात में जाकर उस पुलिस को मार कराता है हान को जब बात पता चलती है तो उसे बहुत गुस्ता आता है यून अगर जेल में गया तो उसकी बुरी लाई बरबाद हो सकती है यून के father भी विमार रहते है उस पर हान को तरस आता है और यून की जगा पर अब हान जेल में जाने वाला है हान already जेल में जा चुका है तो इस बार उसे फासी होगी हान को डेटरों में डाल दिया जाता है सुन को हान के बारे में जब पता चलता है तो बहुत ही सैड हो जाती है उसके बहुत उसके पास आती है वो कहती है कि हान के वज़े से ही तुम्हारे साथ यह सब हुआ है और तुम उसके लिए ही सैड हो क्या तुम उससे कुछ बात करना जाती हो इसके बाद हम देखते हैं यून सुन को लेकर हान से मिलने के लिए आता है चुन उस पर जीड कर बोलती है कि यहाँ से अब तुमें बाहर निकलना है तुम इस तरह से मर नहीं सकते है तुमने मेरी लाइव बरबात की है तुम यहाँ से बाहर निकलना होगा जब यून सुन को लेकर जा रहा होता है तो गाड़ी रोग लिता है तो कहता है कि अब तुम यहाँ से चली जाओ उसे फ्री करने वाला होता है पर सुन मानती नहीं सुन ने बीच से जो फोटोग्राफ ली थी इसमें हान है और एक लड़की के साथ है यह वही लड़की है जो हान बीच में देख रहा था नेकसिन में हम देखते है कि इनके एरिया में और एक पुलिस वाला ब्राइब लेने के लिए आता है वो डिसाइड करता है कि अब इस पुलिस ओफिसर को मार देगा और जेल में चला जाएगा यह अब इस पुलिस ओफिसर को मार देता है और जेल में आ जाता है जेल में भी यून की उसकी इन्मेंट के साथ नहीं जमती तो यहाँ भी वो बहुत मार खाता है हान का आज मरने का डे आ जाता है यहाँ भर यून बहुत ही तमाशा खड़ा करने लग जाता है जब उसे शान करने लिए गाड वहा जाता है तो गाड को ही जेल में बन करकर वो बाहर निकलाता है वो हान के पास आता है और हान को मारने लग जाता है वो हान को कहता है कि अब तुम सच बोल दो तुम्हारे लाइब बस सकती है इसके बाद हान सब को सही से confess करता है और जेल से बाहर आ जाता है हान फिर से मिरल के बीचे की रूम में जाता है और सुन को देखता है सुन को न्यूज मिलती है कि हान अब बाहर निकल चुका है हान फिर सुन के बाज जाता है और इसे देखकर यह खुश होती है येसे हग करती है और रोने लग जाती है नेकस दिन हान सुन को गाड़ी में बिठाता है जिस जगावर सुन को उसने पहली बार देखा था वही उसे छोड़ देता है इस बार सुन को लेने के लिए कोई भी नहीं आने वाला यानि कि सुन को सही में उसने free कर दिया है मियोंग सुन से प्यार करता था वो हां को कहता है कि तुमने ऐसा क्यों किया मियोंग को लगता है कि हान ने सब कुछ बरबात कर दिया है राद में ड्रंक हो जाते है और इन दोनों की fight हो जाती है इस fight में म्योंग हान के पेट में चाकू डाल देता है हान खुन से लत्पत होता है और वो आगे चला जाता है हान फिर अपना इलाज करवाता है कि हान ने सुन को जिस बीच पर लाया था उसी बीच पर सुन पहुच जाती है जिस spot पर उसे photograph के pieces मिले थे इनी pieces को ढूनने लग जाती है सारे pieces को ढून लेती है और यह photograph अब वो complete करती है जब वो देखती है तब हान की जो पहली girlfriend थी यह सुन की तरह ही दिखती थी पहली बार हान ने जब सुन को देखा था तो बिलिव ने कर पाया था हन ने सुन के साथ जो भी किया था वो गलत किया था पर सुन को realize होता है कि उससे बहुत प्यार करता है जिस dress में हन की girlfriend की photo होती है वो ही dress यून बाय करकर आती है यह पहन कर बीच पर नज़र रखती है थोड़ी दिर में वहाँ हन भी आता है हन की पास आती है और बेट जाती है इसके बाद हम देखते है कि हन एक ट्रक पाय करता है यहाँ पर वो बिस्तर दक्याव अगरा सब कुछ लगाता है यानि कि वो यहाँ रह सके यहाँ पर रहने खाने के लिए जो भी सब चीज़े होती है यह सब वो रख देता है हन और यून यह दोनों नई लाइफ स्टार्ट करने के लिए एक नई सीटी में जाते हुए में दिखते है सब को लगता है कि हन अब मर चुका है तो उसे अब ग्यायंग में रहने की कोई भी जरुवत नहीं है हमने मूवे में देखा है यह उनको फ्री कर दिया गया था पर फिर भी वो वही जगा पर आ गई अगर वो फिर से रियल वर्ल में जाएगी तो वहावर रह नहीं पाएगी हन और सुन दोनों फ्री हो जाते है और एक दूसरी के साथ वो जिन्दगी बिताने वाले है यह एक अजीब ही लव स्टोरी थी जिसे कोई भी जस्टिफाइ नहीं कर सकता यही आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नुटिफेशन आइकोन दबाना भी मत भूले है हम विर से मिलेंगे और एक नहीं मुविज के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखे है